Hello everyone, welcome back to Eklavya study point. आज हम क्लास टेन की हिंदी बुक Kshitij से Yah Danturit Muskan की vyakhya को देखने जा रहे हैं। ये हमारा part 1 होगा और इस चैप्टर के पार्ट टू में हम देखेंगे फसल, और इस चैप्टर के कवि हैं nagarjuna जी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आज हम देखेंगे कवि का परिचय। तो जो nagarjuna जी हैं उनका जन्म सन 1911 में बिहार के दरभंगा जिले के सतलखा गांव में हुआ था और उनका जो मूल नाम था वो वैद्यनाथ मिश्र था और उन्होंने आरंभिक शिक्षा संस्कृत पाठशाला ले, से ली थी और फिर वो अध्ययन के लिए बाद में बनारस और कोलकाता चले गए थे और 1936 में उन्होंने वो श्रीलंका गए और वहीं उन्होंने बौद्ध धर्म में दीक्षित हो गए। फिर 1936 में क्योंकि वो श्रीलंका चले गए थे और वहीं उन्होंने बौद्ध धर्म में दीक्षित ले ली थी, फिर दो साल उन्होंने प्रवास किया, फिर उसके बाद 1938 में वो अपने देश वापस लौट आए थे। और वो जो थे ना वो घुमक्कड़ और अक्खड़ स्वभाव के थे, जिसके कारण उन्होंने पूरे संपूर्ण भारत में यात्रा कर रखी थी अनेकों बार और सन उन्नीस सौ अट्ठानवे में उनका देहांत हो गया। तो आज की सबसे पहली पंक्ति हमारी, तुम्हारी ये दंतुरित मुस्कान मृतक में भी डाल देगी जान, धूली धूसर तुम्हारे ये गात छोड़कर तालाब मेरी झोपड़ी में खिल रहे हैं, जलजात परस पाकर तुम्हारा ही प्राण, पिघलकर जल बन गया होगा कठिन पाषाण, छू गया तुमसे कि झरने लग पड़े शेफालिका के फूल, बाँस था कि बबूल। तो प्रस्तुत पंक्तियों में कवि जब बच्चे के एक दांत निकलते हैं ना, तो जो उसकी मधुर मुस्कान होती है, जो कि बिल्कुल मन मोह लेने वाली होती है, उसका वर्णन करते हैं। और फिर कवि के अनुसार ना एक बच्चे की जो मुस्कान होती है वो मृतक में भी, मृतक जो आदमी है उसके अंदर भी जान डाल सकती है, उसको भी जिंदा कर सकती है कवि के अनुसार। फिर अर्थात कि कोई उदास एवं निराश आदमी भी है ना, वो अपना गम भूल जाएगा और मुस्कुराने लगेगा। बच्चे के घर में आंगन में खेलते वक्त खुद को गंदा कर लेते हैं, धूल से सन जाते हैं, उनके गालों पर भी धूल लग जाती है। कवि को यह दृश्य देखकर ऐसा लगता है मानो किसी तालाब से चलकर कमल का फूल उनकी झोपड़ी में खिल खिल गया हो। तो कवि आगे कवि को ऐसा प्रतीत हो रहा होता है कि अगर यह बालक किसी पत्थर को भी छू ले ना, तो वो पत्थर भी पिघलकर जो है वो जल बन जाएगा और बहने लग जाएगा। और अगर वो किसी पेड़ को भी छू ले, फिर चाहे वो बांस हो या फिर बबूल, उसे शेफालिका के फूल, उसमें से क्या होगा, शेफालिका के ही फूल झड़ेंगे, चाहे वो बांस का पेड़ हो चाहे बबूल का। अर्थात जो बच्चे के समक्ष है ना, कोई भी कोमल हृदय वाला इंसान हो या फिर पत्थर दिल वाला लोग, सभी जो है अपने आप को बच्चे को पूरी तरह से सौंप देते हैं और वे जो करवाना चाहते हैं वो करते हैं और उनके साथ ही खेलते हैं। तो आपने देखा होगा जैसे बच्चों को देखते हैं हम तो हम सारे दुख दर्द सब भूल जाते हैं और बच्चों की तरह ही बिहेव करने लग जाते हैं, बच्चों की तरह ही खेलने लग जाते हैं बच्चों के साथ ही, भले ही हम चाहे कितने दुख में क्यों ना हो, निराश क्यों ना हो, उदास क्यों ना हो, है ना।
तो कवि यहाँ पे वही बताना चाह रहे हैं। फिर नेक्स्ट पंक्ति है हमारी, तुम मुझे पाए नहीं पहचान, देखते ही रहोगे अनिमेष, थक गए हो आँख लूँ मैं फिर, क्या हुआ यदि हो सके परिचित न पहली बार, यदि तुम्हारी माँ मा, न माध्यम बनी होती आज, मैं न सकता देख मैं न पाता जान तुम्हारी। Yah Danturit Muskan. इन पंक्तियों में जो शिशु जब पहली बार कवि को देखता है तो वह उसे पहचान नहीं पाता है और कवि को एक टक ना बिना पलक झपकाए वो देखने लग जाता है। तो कुछ समय तक देखने के पश्चात कवि कहता है, क्या तुम मुझे पहचाने नहीं हो? क्या तुमने मुझे अभी तक पहचाना नहीं है जो तुम मुझे एक टक देखे जा रहे हो? फिर कितने देर से तुम इस प्रकार बिना पलक झपकाए एक टक मुझे देखते रहोगे? कहीं तुम थक तो नहीं गए हो? कभी बच्चे से ऐसा बोलते हैं, कहीं तुम थक तो नहीं गए हो? चलो अगर तुम थक गए हो तो मैं ही अपनी आंखें फेर लेता हूँ, फिर तुम आराम कर सकते हो। अगर हम इस मुलाकात में एक दूसरे को पहचान नहीं पाए तो कोई बात नहीं, तुम्हारी माँ हमें मिला देगी और फिर मैं तुम्हें जी भर के देख सकता हूँ, तुम्हारे मुखमंडल को निहार सकता हूँ, तुम्हारी ये जो दंतुरित मुस्कान है ना उसका आनंद ले सकता हूँ। यहाँ पे कवि जो है बच्चे से ऐसे बातें कर रहे हैं। फिर नेक्स्ट पंक्ति है हमारी, धन्य तुम माँ भी तुम्हारी धन्य, चिर प्रवासी मैं इतर मैं अन्य, इस अतिथि से प्रिय तुम्हारा क्या रहा संपर्क, उंगलियां माँ की कराती रही है मधुपर्क, देखते तुम इधर कनखी मार, और होती जब की आंखों चार, तब तुम्हारी दंतुरित मुस्कान मुझे लगती बड़ी ही छविमान। तो यहाँ पे कवि अपने पुत्र के बारे में बताते हैं कि उसके जो नए नए दांत निकले हैं, तो दांत निकलना शुरू हुआ है, तो जैसे कि होते ना छोटे बच्चे जिनके दांत निकलते हैं, एक दांत आते स्टार्टिंग में तो कितने क्यूट लगते हैं, कितने मधुर एकदम मन को मोह लेने वाले लगते हैं। तो कवि यहाँ पे वही बता रहे हैं। फिर कवि जब बहुत दिनों बाद आते हैं अपने घर, है ना, तो इसलिए क्या होता है उनका पुत्र जो है उनको पहचान नहीं पाता है। फिर आगे कवि कहते हैं कि जो बालक है वो अपनी मनमोहक छवि के कारण धन्य है और जो उसके साथ उसकी माँ है ना वो भी धन्य है जिसे उसने जन्म दिया है। और आगे कवि कहते हैं कि तुम्हारी माँ रोज़ तुम्हें द, तुम्हारे दर्शन का लाभ उठाती है, एक तरफ मैं दूर रहने के कारण तुम्हारे दर्शन भी नहीं कर पाता हूँ और अब तुम्हें पराया भी लग रहा हूँ, क्योंकि वो दूर रहते तो रोज़ तो दर्शन नहीं कर पाते और उनको पराया भी लगते हैं, और एक तरफ उनकी माँ है जो उस बच्चे के रोज़ दर्शन का लाभ उठा लेती है। तो एक तरफ से ये ठीक भी है क्योंकि मुझे तुम्हारा संपर्क ही कितना, मुझमें मुझसे तुम्हारा संपर्क ही कितना है ना, यह तो तुम्हारी माँ की उंगलियाँ ही हैं जो तुम्हें रोज़ मधुर स्वादिष्ट भोजन कराती हैं, क्योंकि माँ तो उसके पास रहती हैं तो मधुर स्वादिष्ट भोजन भी करवाती है, परंतु कवि दूर रहते इसके कारण कवि का और उस बच्चे का संपर्क ज़्यादा नहीं है, इस कारण कवि जो है बच्चा जो है वो कवि को नहीं पहचान पाता है। फिर इस तरह जो जब तिरछी नज़रों से देखते देखते जब आंखें चार हो जाती हैं, मतलब एक दूसरे की जब आंखें मिल जाती हैं, तो उनकी जो कवि हैं उनकी आंखों में स्नेह देखकर ना जो बच्चा है वो मुस्काने लगता है, है ना। और ये और जब वो बच्चा मुस्काता है तो ये जो चीज़ है वो कवि के मन को मोह लेता है।
तो इसी के साथ ये चैप्टर ख़त्म हो जाता है। अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो do write in the comment section, and if you like the video तो don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching.